हलो गाईज कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल मिनाक्षी का किचन में तो दोस्तों आज मैं सेयर करने वाली हूँ यूपी की एक फेमस रेस्पी वहाँ तो हमेशा बनने वाली कभी भी किसी भी टाइम बनने वाली ये रेस्पी है तो हमें तो बहुत पसंद है आप लोग अपने घर में बना के एक बार ट्राइ करिएगा आप लोगों को भी बहुत ही बढ़िया लगेगा सबसे ज़्यादा ये चावाज से खाने में मस्त लगता है दोस्तों हम ले लिए हैं कद्दू छोटा सा कद्दू है तो पूरे कद्दू को नहीं काटना है और इसे दाल की क्वांटिटी के हिसाब से बनाना है क्योंकि अगर डाल ज्यादा बनाना है तो कद्दू उसे हिसाब से लगेगा अगर डाल कम बनाना है तो उसे हिसाब से ल अब हमने चने की डाल को एक कटोरी चने की डाल ले लिया है और आधी कटोरी से कम तूर डाल ले लिया है आप चाहें तो तूर डाल इसकी कर सकते हैं कि हमको पसंद है कि इसलिए हमने यूज किया है और बहुत सारे घरों में तूर नहीं यूज करते हैं सिपर चने की डाल में बनाते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है आप अपनी घर में ट्राई करिएगा तो दाल को खुब बढ़िया से अच्छे से दो तीन पानी इसको वास कर लेना है उसके बाद हमने पानी दाल के क्वांटिटी के हिसाब से दो कटोरी हमने पानी यूज कर लिया है और कद्दू को कि इसको हम बंद करके गैस के इस धरियम का जला देंगे अब इसे हमाथ गैस के टाल को बन कर देंगी इस यूज को दिखाते हैं एक ही दो और यह दिखाया है तो अभी से एल्ष की फलें ग जमेंगे तो इसे मुतार लेगे जब हम आप इसको दिखाते हैं डाल कितना पका है इतना नहीं ये देहिए अभी सबजी उपर तेर रही है और दाल भी उतने पके नहीं है चैना का दाल है ते इसमें टाइम लगता है हमने जल्दी इसलिए उतार लिया क्योंकि अभी इसमें हम आम डालेंगे एक आम हमने यूज किया है आप चाहें जो दो तीन आम यूज कर सकते हैं अपने टेस्ट के कार्डिंग और बहुत सारे लोग खटाई भी डालते हैं उसका मसाला एक सीटी बोलने तक हम इसको रखेंगे उसके बाद अप फिर उतार लेंगे जब इसका गैस अपनी आप निकल जाए तभी खोलना है अब ये देखिए डाल एकदम गल चुके हैं ये बहुत ही बढ़िया डाल दो बन के तयार हो गई है देखिए ये ऐसे ही कितना टेस्टी ल जाएगा सिंपल डाल में भी स्वाधाएगा कि को चनी की दाल वास्तोमें वैश्चे बहुत अच्छी लगते हैं पर स्वाइब करने के बाद उसका टेस्ट ही अलग हो अब इसको ऐसे धीरे से हम फ्राई कर लेंगे अब सही मायने में दाल हमारी अब बन के रेडी हो गई है अब इसको सजाने के लिए धनिया से गानिश कर दीजिए और दोस्तों इसको यूपी की भासा में लगदावा बोलते हैं आप लोग इसे क्या बोलते हैं जरूर से जरू लाइक कमेंट से एर करिएगा और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा दोस्तों आप लोगों की सपोर्ट की बहुत जरूरत है अब इसे दाल चावल के साथ परोशिए बहुत ही अच्छा लगेगा धन्यम